हेलो बच्चों, मैं हूं मेघा बलानी और आप सभी का आज की क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम क्या करने वाले हैं, अब से पहले हमने जो गद्य के पाठ किए थे वो सभी समाप्त हो चुके हैं। आज से हम पद्य स्टार्ट करने वाले हैं और पद्य में सबसे पहले जो आपको दे रखा है वो है सूरदास जी का चैप्टर, जिसमें आप सूरदास जी के द्वारा श्री कृष्ण की जो बातें हैं उनके बारे में आप देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, समझते हैं, लाइन टू लाइन समझेंगे, साथ ही साथ उसके जो और चीज़ें हैं जैसे कि काव्य सौंदर्य कैसे लिखा जाता है, क्योंकि आपको वो भी लिखने को मिलेगा। तो काव्य सौंदर्य किस तरह से लिखा जाता है उसको देखेंगे। एक काव्य सौंदर्य आपको एक चैप्टर में अच्छे से तैयार करना है और उसी काव्य सौंदर्य को अगर उसी चैप्टर के और अगर आपके पद आते हैं तो आप उसमें वो अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सूरदास जी के जीवन के परिचय को देखेंगे, जिसमें एक संक्षिप्त परिचय देखेंगे, उसके बाद उनके जीवन परिचय को देखेंगे, साथ ही साथ उनकी कृतियां देखेंगे। कृतियां मीन्स रचनाएं, तो रचनाएं कृतियां बात एक ही होती है। जो कवि वाले जो पार्ट होते हैं पद्य वाले में, उन्हें हम कृतियां कहें तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो कृतियां रचनाएं दोनों ही सिमिलर है, उनको समझेंगे और स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं एक छोटा सा संक्षिप्त परिचय। तो ये सूरदास जी हैं, ठीक है, और इनके बारे में बताया गया है कि इनकी एक दृष्टि में देखें तो इनका नाम सूरदास, जन्म जो है वो माना जा, जन्म जो है वो है उनका 1478 ईस्वी में। जन्म स्थान ग्राम रुनकता है और गुरु और शिक्षक जो है इनके कौन थे, वल्लभाचार्य जी थे। लेखन विधा जो है वो कैसी है, कविता वाली है। भाषा शैली जो है इन्होंने ब्रज भाषा को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है, तो ब्रज भाषा शैली इनकी दिखाई देती है, जिसे पद शैली के साथ बोला जाता है। निधन <clears throat> sorry निधन जो है वो सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था, नहीं 1583 में, ठीक है। अब आगे बात करते हैं जीवन परिचय के बारे में। तो आज चैप्टर नहीं हो पाएगा क्योंकि लाइन टू लाइन हमको समझना है, तो अगर एक साथ समझोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए आपको अच्छे से समझने के लिए आपको एक एक लाइन के शब्दों को देख के आपको समझना है। मैं आपको यहाँ पे पूरा भावार्थ लिखकर नहीं समझाऊंगी क्योंकि हर एक चीज़ हम लिखकर समझेंगे तो इतना नहीं हो पाएगा। आपको मैं ये चीज़ सिखाऊंगी कि आप कैसे वर्ड्स को देखें, उनको पढ़ें और उसी से ही उसका अपने आप से एक मीनिंग निकालें, तो वो चीज़ आपको सीखनी है। लिखा हुआ तो आपको कहीं जगह पर, बहुत जगह पर मिल जाएगा कि अच्छा हाँ ये इसका पद है, ये इसकी सप्रसंग व्याख्या है, देख के पढ़ के समझ जाओगे। लेकिन हमको क्या करना है, हर बार हमको हर एक चीज़ नहीं दिखते रखी हो तो उस टाइम पे हमें कैसे करना है। या मान लो आप पढ़ के चले गए एग्जाम टाइम में, पढ़ के चले गए और जब वहाँ पे करना शुरू किया तो वहाँ पे आप बिल्कुल ब्लैंक हो गए, तो उस ब्लैंक वाली स्थिति में आपको कैसे करना है, कैसे शब्दों को देखना है, कैसे उससे एक पूरा एक समरी बनाना है, वो मैं आपको चीज़ सिखाऊंगी। तो ध्यान से आज की क्लास लेना और इसके बाद आने वाले जो भी पद्य पाठ है उन सब पद वालों को आपको अच्छे से समझना है, क्योंकि यहाँ से आप खुद से अपने आप को समझाना शुरू कर दोगे, ठीक है। तो सबसे पहले जीवन परिचय देख लेते हैं। सूरदास जी का जन्म जो है वो 1478 ईस्वी में हुआ था, जो कि बताया जाता है कब, वैशाख शुक्ल पंचमी सन 1535 ईस्वी में। कहाँ पर? आगरा मथुरा मार्ग पर स्थित रुनकता ग्राम नामक में, नामक ग्राम में हुआ था, यानी गांव को बोलते हैं ग्राम, वहां पर हुआ था। <clears throat> कुछ विद्वान, अब यहाँ पर क्या है, कुछ थोड़ी सी चीजें हैं कि कुछ विद्वान जो है वो इनका जो जन्म है वो कहाँ बताते हैं, दिल्ली के निकट से ही ग्राम को भी बताते हैं और इन्हीं का वो उसे जन्म स्थान कहते हैं। सूरदास जी जन्मांध थे, यानी कहा जाता है कि सूर, सूरदास जी जो है वो जन्म से ही अंधे थे, उन्हें नहीं दिखाई देता था। इस विषय में भी विद्वानों का क्या है, मतभेद है, यानी इसमें भी काफी विद्वान जो है वो कहते हैं जी नहीं ऐसा नहीं है, तो ये इसमें भी बहुत सारे मतभेद हैं। इन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया है, ये कृष्ण जी की भक्ति करते थे तो ये कृष्ण जी की बाल लीलाओं के बारे में बताते हैं। मानव स्वभाव का एवं प्रकृति का ऐसा सजीव वर्णन है कि जो आंखों से प्रत्यक्ष देखे बिना संभव नहीं है, यानी इन्होंने मानव के स्वभाव के बारे में, प्रकृति के बारे में ऐसे ऐसे बातें बताई हैं कि आप उनके लिए क्या कहेंगे कि उनको आप आंखों से प्रत्यक्ष रूप से नहीं देख सकते हो, ये मन के अंदर के भाव हैं, उनको उनके द्वारा आप ये चीजें देख सकते हो। सूरदास जी की रुचि जो है बचपन से ही भगवत गीता के गायन में थी। इनसे भक्ति का एक पद सुनकर पुष्टि मार्ग के संस्थापक कौन थे, महाप्रभु वल्लभाचार्य ने इन्हों, इन्होंने ने इन्हें अपना क्या बना दिया था, शिष्य बना लेता। वल्लभाचार्य जी क्या थे, इनके शिष्य, इनके गुरु थे। और श्रीनाथ जी के मंदिर में कीर्तन का भार जो है इनके ऊपर सौंप दिया था कि अब तुम जो है यहाँ पर श्रीनाथ जी के मंदिर में यहीं पर आप कीर्तन, कीर्तन वीर्तन किया करो। श्री वल्लभाचार्य के पुत्र, वल्लभाचार्य के पुत्र कौन थे, विट्ठल नाथ जो हैं अष्टछाप नाम के एक मतलब जो कवि हैं, जिसमें आठ जो कवि थे उनमें से एक कृष्ण भक्त कवियों में इनका भी क्या कर दिया, संगठन कर दिया, इनको भी उसमें शामिल कर दिया। सूरदास जी इसके सर्वश्रेष्ठ कवि थे और इस जो अष्टछाप कवि थे उनमें सबसे ज्यादा जो सर्वश्रेष्ठ कवि थे वो कौन थे, सूरदास जी थे। वे गौघाट पर रहकर जीवन पर्यंत कृष्ण की लीलाओं का गायन करते थे। गौघाट पर रहकर उन्होंने जीवन के बारे में और कृष्ण की लीलाओं के बारे में हमेशा जीवन, पूरा जीवन यानी जब तक वो जिंदा थे तब तक उन्होंने कृष्ण की लीलाओं का ही वर्णन किया। सूरदास जी का गोकुलावास यानी कि उनकी मृत्यु जो है वो सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में यानी कि सन 1640 विक्रम संवत में, संवत 1640 विक्रम संवत में हुई थी। और गोस्वामी विठलदास के सामने, जो विठलनाथ के सामने गोवर्धन की तलहटी के पारसोली नामक गांव में हुई थी, यानी इनकी जगह है जहां पर इनका निधन हुआ था। खंजन नैन रूप रसपाद माते पद का गान करते करते ये जो है उस टाइम पर ये मतलब उस टाइम भी भक्ति कर रहे थे और उस टाइम पर इनको मृत्यु प्राप्त हुई और ये वहीं पर ही क्या हो गया, इनका निधन हो गया। तो ये था इनका जीवन परिचय, जिसको आपको इसमें से आप जो जो जरूरी जरूरी इंपॉर्टेंट्स हैं, जैसे कि आप इनका कब हुआ था निधन वो लिख सकते हो, <clears throat> इनके गुरु और ये इनके गुरु को लिख सकते हो, अष्टछाप कवि में ये सर्वश्रेष्ठ कवि थे वो आप लिख सकते हो। तो इस तरह से आप इनका जीवन परिचय कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट समझते हैं इनकी रचनाएं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इनकी मेन तीन रचनाएं हैं जो हमने पहले भी पढ़ रखी थी, सुरसागर, सुरसारावली, ठीक है, ये जो दो तीन चीजें थी इनकी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कृतियां थी। तो कुछ तीन मेन है, वो पहली तो है सुरसागर। श्रीमद् भगवत गीता के आधार पर रचित सुरसागर के सवा लाख पदों में से लगभग दस हजार पद ही उपलब्ध हो पाए हैं और उनमें भी क्या है, कृष्ण की लीला के बारे में बताया गया है, गोपियों के प्रेम के बारे में बताया है, गोपी के विरह के बारे में बताया है, उद्धव और गोपी का संवाद बताया गया है। उद्धव यानी कि जो कृष्ण के मित्र थे, जो क्या लेकर आए थे, संदेश लेकर गए थे कृष्ण जी का गोपियों के पास, तो उनके बीच का संवाद बताया है, जो आपको एनसीईआरटी यानी कि राजस्थान और एमपी बोर्ड की जो बुक्स हैं वहां पर उसमें ये संवाद देखने को मिलेगा। जब हम पढ़ेंगे तब बात करेंगे। और सरस वर्णन करा है और संपूर्ण सुरसागर जो है एक गीति काव्य यानी कि गीत के द्वारा गाया हुआ एक काव्य है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें देखते हैं क्या है, सुरसागर के बाद है सुरसारावली और एक है साहित्य लहरी, ये दो और रचनाएं थी इनकी। तो सुर सारावली जो है इसमें 1107 पद है और ये क्या है, जो सुर सागर है उसी का ही क्या बना हुआ है, एक सार बना हुआ है, यानी उसी का एक समरी के तौर पे दिया गया है, यानी उसको पहले डिटेल में दिया गया था, अब उनको डिटेल से क्या बनाया गया है, उनकी एक समरी बनाई गई है। साहित्य लहरी इसमें क्या थे, 108 दृष्टकूट पदों का संग्रह है और इस संग्रह, इस ग्रंथ में किसी एक विषय की विवेचना नहीं है, यानी इसमें सिर्फ एक चीज की विवेचना नहीं है, इसमें बहुत सारी चीजें थी जिसमें से क्या क्या थे, नायिकाओं के और उनके अलंकारों की विवेचना की गई थी। कहीं कहीं पर क्या हुआ था, श्री कृष्ण की लीलाओं का भी वर्णन किया गया था और एकाध स्थलों पर महाभारत के कुछ कुछ दृश्यों को भी इसमें दिखाया गया था। तो इसमें एक चीज नहीं थी, बहुत सारी चीज थी। तो सुरसागर और साहित्य लहरी और क्या थी, सुर सारावली, ये तीन थे। सुर सारावली क्या थी, सार था, सुरसागर का जितना भी था वो सारा सार इसमें निहित था। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं इसमें। तो ये था इनका जीवन परिचय और इनकी रचनाएं। अब शुरू कर देते हैं हमारे पद्य पाठ को कि किस तरह से आपके पद आते हैं और किस तरह से हमको व्याख्या करनी है। तो पहला पद जो है उसको मैंने आपको संदर्भ, ससंदर्भ, उसका यानी प्रसंग, उसकी व्याख्या और उसका काव्य सौंदर्य आपको बताया है और बाकी के सारे आपको इसी तरह से, यानी काव्य सौंदर्य तो आप वही लिखोगे, संदर्भ भी आप वही लिखोगे एज it is, सिर्फ प्रसंग आपको चेंज करना है तो मैं आपको बताऊंगी प्रसंग कैसे लिखते हैं और काव्य सौंदर्य सेम रहेगा, बस व्याख्या जो है वो आपको पद पढ़ के उसके अकॉर्डिंग उसकी व्याख्या करनी है। तो व्याख्या करना तो मैं आपको सिखाऊंगी, बाकी की सारी चीजें मैं आपको हर बार बताती जाऊंगी कैसे कैसे आप लिखेंगे। सबसे पहले देखते हैं, पहला पद आपको दे रखा है, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लघु, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरू सुने गूंगे पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदो तिही पाई। अब ये पढ़ लिया हमने, पढ़ के अब आपको क्या करना है, सबसे पहला काम करना है आप उसको एक बार और पढ़े। एक बार और पढ़ोगे तो आपको कुछ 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 वर्ड्स समझ मिलेंगे जिनका आप मीनिंग खुद से ही समझ जाओगे कि भाई यहाँ पर क्या है, चरण कमल।
यानी चरणों मतलब कमल, चरण जो है उनको कमल के हिसाब से उसकी बताई गई है उपमा ना। बंदो हरिराई मतलब बांधने के बारे में कहा गया है हरिराई। जाकी कृपा, पता है कि उसकी कृपा। पंगु मतलब होता है कि जिनके पैर वैर नहीं होते, लंगड़े होते हैं, उनके लिए कहा गया है। अंधों को सब कुछ दर्शाई, दर्शाई मतलब देखना होता है। बहीरो मतलब बहरा, सुनी, गुंग, गंग, गूंग पुनी बोले, गूंग मतलब कि जो गूँगा होगा फिर बोलेगा, पुनी मतलब बाहर से फिर से बोलेगा। रंक मतलब जो बिल्कुल भिखारी होता है, जिसका कुछ नहीं होता है। सिर छत्र धराई मतलब उसके सिर पर छत्र धरा हुआ है। सूरदास स्वामी करुणामय, अब यहाँ पर किसके लिए बोल रहे हैं, वो कृष्ण जी की भक्ति कर रहे हैं तो उन्हीं के लिए कह रहे हैं कि वो कैसे हैं, करुणामय हैं। बार बार बंदो तिही पाई, तो यहाँ पर बार बार उसकी क्या करना चाहते हैं, बंदो तिही पाई, यानी उसकी बार बार वंदना करना चाहते हैं। थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया कि भाई क्या क्या बोल रहे हैं। अब शुरू करते हैं हमारा। सबसे पहले क्या बताओगे आप, सबसे पहले आप इसमें प्रसंग बताओगे कि क्या है। तो प्रस्तुत पद हमारी हिंदी पद्य पाठ, हिंदी पद्य काव्य से लिया गया है, जो कि सूरदास द्वारा लिखित है और इसमें क्या बताया गया है, इसमें कृष्ण जी के बारे में बताया है। तो कृष्ण जी की लीला का वर्णन किया गया। तो सबसे पहले प्रसंग में आप ये सारी चीजें बताएँगे। अब इस प्रसंग, सॉरी, संदर्भ में ये बताओगे, फिर प्रसंग में आप क्या लिखोगे, प्रसंग में आप ओवरऑल इसके अंदर क्या बताया गया है, ओवरऑल इसमें ये बताया गया है कि यहाँ पर सूरदास जी जो है श्री कृष्ण की वंदना जो है बार बार करते हैं, उन्हीं के बारे में इस पद में बताया गया है। ठीक है, इस तरह से प्रसंग लिख दिया। अब व्याख्या कैसे करनी है, तो व्याख्या देखो समझते जाएँगे और शुरू करते जाएँगे। चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल यानी कि उनके चरण रूपी जो कमल है, जो उनके कमल के समान उनके जो चरण है, उनकी मैं क्या करना चाहता हूँ, हर बार वंदना करना चाहता हूँ। जाकी कृपा पंगु गिरी लघु, यानी जिनकी कृपा से, किनकी कृपा से, श्री कृष्ण की कृपा से क्या हो जाता है कि पंगु, पंगु यानी जिनके पैर नहीं होते वो भी गिरी पहाड़ को लांग कर उसको चढ़कर जाते हैं। यानी जिनको कृष्ण जी का ज्ञान मिल जाए, कृष्ण जी की वंदना करते हैं, उनके अंदर इतना ज़्यादा प्रेम आ जाता है, इतनी ज़्यादा भक्ति आ जाती है कि पंगु यानी कि जो पैर से लंगड़ा है वो भी गिरी को लांग लेता है। अंधे को सब कुछ द-, कुछ दर्शाई, और अंधा जो होता है जिसे आँखें नहीं हैं उसको भी वो सब चीज़ें ध्यान दिखने लग जाती हैं, सारी चीज़ें उसको साफ-साफ दिखती हैं, क्योंकि उसके मन में क्या है, श्री कृष्ण का नाम है। बहिरो सुने, बहरा सुनने लग जाता है, गूँगे गूंग पुनि बोले, और जो गूँगा है वो फिर से बोलने लग जाता है। रंक चले सिर छत्र धराई, और रंक यानी कि जो फकीर हैं, जो गरीब हैं, जिनके पास कुछ नहीं है, वो भी इस तरह से चलते हैं। मान लो उन्होंने क्या कर रखा है, एक राजा की तरह उनके ऊपर छत्र विराजमान है और वो अपने आप को राजा की तरह मानते हैं। यानी जिसने श्री कृष्ण की भक्ति की है, जो श्री कृष्ण की वंदना करता है, वो इस तरह से फील करता है। जिसने कृष्ण को पा लिया है उसको ऐसा लगता है कि गूँगा भी जो है बोलने लग जाता है। रंक जो है वो अपने आप को क्या समझता है कि उसने अपने सिर पर एक राजा की तरह छत्र को धारण कर रखा है।
सूरदास स्वामी करुणामय। अब यहाँ पर सूरदास जी कहते हैं कि मैं जो अपने स्वामी यानी श्री कृष्ण है, उनके करुणामय, उनके निर्मल, उनके सारे ऐसे जितनी भी चीजें हैं उन सभी के लिए मैं उनका क्या करना चाहता हूँ, बार बार उनकी वंदना करता हूँ, बार बार उनकी आ, उनकी पूजा करता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने कुछ कुछ वर्ड्स लेके उसकी व्याख्या कर लोगे। अब हमने संदर्भ देख लिया, प्रसंग देख लिया, व्याख्या देख ली। अब बात करते हैं काव्य सौंदर्य पे। तो काव्य सौंदर्य कैसे लिखना है, आप काव्य सौंदर्य को दो पार्ट में डिवाइड करना। पहले में लिखना भाव पक्ष, दूसरे में लिखना कला पक्ष। भाव पक्ष में आप पूरी भाव के बारे में बताओगे कि भी इसमें क्या भाव बताया है, तो इसमें श्री कृष्ण की वंदना बताई गई है, श्री कृष्ण का असली रूप दिखाया गया है। ठीक है, दूसरी चीज अब कला पक्ष में देखें तो कला पक्ष में क्या हो जाएगा, कला पक्ष में आप इस इसमें क्या-क्या चीजें यूज हुई हैं उसके बारे में बताओगे। फॉर एग्जाम्पल इसमें कुछ अलंकार यूज हो रहे होंगे, कुछ छंद यूज हो रहा होगा, कुछ इसमें भाषा यूज हो रही होगी। आप इससे रिलेटेड कोई गुण बताओगे कि इसमें कौन सा गुण है, इसमें कौन सा रस चल रहा है, तो भाई इसमें रस जो है भक्ति रस चल रहा है, तो आप वो बता देंगे। इस तरह से आपको अपनी क्या रखनी है, काव्य सौंदर्य बताना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका संदर्भ। तो संदर्भ कैसे लिखोगे, प्रस्तुत पद जो है हमारी पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड से है, जो भक्ति काल के श्री कृष्ण भक्त सूरदास द्वारा रचित सुरसागर का पद है। ठीक है, प्रसंग में प्रस्तुत पद में कवि सूरदास श्री कृष्ण की महिमा का चित्रण करते हुए उनकी चरण वंदना करते हैं। सिंपल। नेक्स्ट व्याख्या क्या है, प्रस्तुत पद में कवि सूरदास जी प्रभु श्री कृष्ण की महिमा का गुणगान करते हैं और प्रभु श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना करते हुए कहते हैं कि मेरे प्रभु के चरणों का प्रभाव बहुत ही व्यापक है। कैसा है, इसकी कृपा हो जाने पर क्या हो जाता है, लंगड़ा व्यक्ति भी पर्वतों को लांग लेता है, अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है। इन चरणों के अनोखे प्रभाव के कारण बहरा व्यक्ति भी क्या हो जाता है, सुनने लगता है और गूंगा पुनः बोलने लगता है। किसी निर्धन व्यक्ति, गरीब व्यक्ति पर श्री कृष्ण के चरणों का अगर प्रभाव ऐसा होता है कि वे राजा के समान सिर पर राज छत्र धारण कर लेता है। अंत में कवि सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे दयालु कृपा निधान प्रभु श्री कृष्ण के चरणों की मैं बार बार वंदना करता हूँ। ठीक है, अब इसको आप अपने ओन लैंग्वेज में लिखते ही हो। काव्य सौंदर्य, सबसे पहले भाव पक्ष में आप लिखेंगे कि भाई यहाँ पर श्री कृष्ण के चरणों का असली प्रभाव को प्रकट किया गया है। ठीक है, दूसरा कला पक्ष में कौन सी क्या क्या भाषा है, तो भाषा, छंद, रस, अलंकार, भाव, गुण, शब्द, शैली, ये सारी चीजें आप लिख सकते हो। तो पहला है भाषा, तो साहित्यिक और ब्रज भाषा यूज हो रही है, वो हमको पढ़ के भी लग ही रहा है। रस कौन सा है भाई, भक्ति रस है, क्योंकि भक्ति चल रही है। छंद है गेय पद, गेय मतलब मतलब गाया जाने वाला पद है, इसलिए क्योंकि पहले ही बता दिया था ये गीति काव्य है तो गेय पद है। अलंकार इसमें रूपक, अनुप्रास और पुनरुक्ति चल रहा है। कैसे? अनुप्रास यानी कि एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही होगी, पुनरुक्ति यानी एक ही शब्द बार बार सेम सेम आता होगा तो पुनरुक्ति हो गया। रूपक, रूपक में क्या होता है, एक की उपमा दूसरे से दी गई, जैसे चरण कमल हमने देखा तो वो रूपक अलंकार हो गया। भाव कैसा है? माधुर्य है, मतलब बहुत ही मधुर वाला है। गुण भी कैसा है? माधुर्य है। शब्द शक्ति अभिधा है। अभिधा मीन्स कि जैसा शब्द दे रखा है उसका वही अर्थ दिया है, उसको किसी और से रिलेट करके किसी और चीज से नहीं बताया। ऐसा नहीं किया है कि हमको दे दिया है पेड़ और उसके बारे में मनुष्य से रिलेटेड कुछ बोल रहे हैं, जो शब्द दे रखा है उसकी उसका वही अर्थ दे रखा है, तो इसलिए अभिधा है। शैली कैसी है? मुक्तक है, यानी पूरी तरह से मुक्तक है। इसमें ऐसा नहीं है कि सारे ही ब्रज भाषा वाले ही वर्ड्स यूज हो रहे हैं, इसमें थोड़ा सा हिंदी वाक्य की साहित्यिक भाषा जो है वो सारी चीजें यूज हो रही हैं, तो इसलिए मुक्तक है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया काव्य सौंदर्य। तो आपको हर बार काव्य सौंदर्य लिखना है। आप इस काव्य सौंदर्य में क्या-क्या चीजें चेंज करेंगे अगर आपको पद के साथ चेंज करना है तो जैसे भाव पद है तो भाव पद में आप उस पद से रिलेटेड अपना भाव लिखेंगे कि भाई इसमें कौन सा भाव दिखा रहे हैं। क्लियर? और बाकी की सारी चीजें आप सेम लिख सकते हो। हाँ, अगर आपको देखो जब वो आप पद देखोगे, अगर आपको पद में दिखता है कि हाँ ये अलंकार है भाई, अनुप्रास में एक वर्ण की आवृत्ति हो रही है तो आप उसमें लिख देंगे अनुप्रास है। उसके बजाय अब अलंकार तो आप पहचान सकते हो कि अलंकार कैसे हैं, तो अगर मान लो वहाँ पे पुनरुक्ति नहीं है तो आप उसे स्किप कर देना, हटा देना। अनुप्रास है तो लगा देना, रूपक नहीं है तो उसको हटा देना, तो वो अलंकार आप देख सकते हो। छंद में आप हमेशा ही गेय लिखेंगे क्योंकि ये सारे ही गाए जाने वाले पद हैं। सारी चीजों में भक्ति चल रही है तो भक्ति रस लिख देना। भाव माधुर्य, गुण माधुर्य सेम ही रहेगा। शब्द शक्ति अभिधा आपको यही रखनी है। शैली मुक्तक ये भी आपको यही रखनी है। अलंकार में आप चेंज कर सकते हो, भाषा भी यही रहेगी। आपको सिर्फ भाव पक्ष में चेंज करना होगा कि इसमें भाव क्या आएगा। एक आता है आपका भाव साम्य। भाव साम्य मतलब इसमें क्या भाव दिखा रहे हैं, यानी कौन सा सौंदर्य आ रहा है, तो इसमें से आप कोई भी अपने पद की एक लाइन लिख देना जो आपके इस भाव को जस्टिफाई कर रही होगी, तो वो आप लास्ट में भाव साम्य लिखकर अलग से उस पद यानी पद से ही एक लाइन निकाल के लिख देना। जैसे हम अगर यहाँ पे देखें तो श्री कृष्ण के चरण कमलों का असली प्रभाव को प्रकट किया है, और इसको अगर हम बैक साइड में देखें तो किससे ये लाइन दिखती है, तो वो लाइन एक मिनट हाँ, तो वो लाइन आपको दिख रही होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें हमको किसके चरण कमलों के बारे में बोले तो आप ये वाली लाइन लिखोगे, चरण कमल बंदो हरिराई, ये वाली लाइन आप वहां पे लिख सकते हो। या फिर आप ये भी लिख सकते हो, सूरदास स्वामी करुणा करुणामय बार बार बंदो तिही पाई, या तो ये लिखना या ये लिखना, वैसे ये ज्यादा ठीक है, चरण कमल वाली आप ये लिख देना। यानी भाव साम्य आप लिखना चाहे तो लिख सकते हो, इसको स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर लेना, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। बस मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप लिखना चाहते हो अपने काव्य सौंदर्य में एक और चीज ऐड करना चाहते हो तो आप इस तरह से ऐड कर सकते हो। ओके, नाउ नेक्स्ट पद पर चलते हैं। नेक्स्ट पद दे रखा है, अधिगत गति कछु कहत न आवे, ज्यों गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे। परम स्वाद सब ही सुनिरंतर, अमित तोष उपजावे, मन बानी को अगम अगोचर, सो जाने सो पावे। रूप रेख गुण जाति जुगति, बिनु निरालंब कित धावे। सब विधि अगम विचार ही ताते, सुर सगुन पद गावे। अब यहाँ पे क्या है, अधिगत, तो कुछ कुछ वर्ड्स हैं उनको देख लेते हैं कि यहाँ क्या बताया गया है कि भाई अधिगत बोला गया एक तो, ये अनसेलेक्ट हो जाता है ना। अधिगत, अधिगत मतलब अधिगत यानी बहुत ज्यादा गया हुआ, यानी ऐसी चीजें जिसका आप कभी कोई अंत नहीं कर सकते, यानी परम पिता ब्रह्मा, ब्रह्म यानी, यानी जिसमें परमात्मा, जिसमें आपको कोई एक मूर्ति को समझ के या किसी एक व्यक्ति के लिए आप नहीं करते हो, जो अनंत है परमात्मा के लिए जब आप कोई प्रेम दिखाते हो, यानी जिसमें निर्गुण, जिसमें आप किसी गुण के साथ नहीं, निर्गुण जिसकी आपके पास कोई छवि नहीं है, ऐसे निर्गुण ब्रह्म की अगर आप बात करते हो तो वो क्या है, गति कछु कहत ना आवे। तो अगर आप किसी निर्गुण ब्रह्म को ध्याते हैं तो वहां पर आपने कितना वहां से प्राप्त किया है उसकी आप कल्पना नहीं कर पाते, यानी आप उसको दूसरों को बयां नहीं कर पाते, क्योंकि जिसको परम ब्रह्म का आनंद मिल जाता है वो उस चीज को दूसरों को नहीं बता पाता है। इसमें सूरदास जी ये बता रहे हैं, जो गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही बावे। और ये जो परम ब्रह्म का जो ज्ञान है ये ऐसा होता है जैसे मानो एक गूंगे को मीठे फल का रस जब मिल जाता है और वो उस रस को बयां करके नहीं बता पाता है कि यार ये फल जो है कितना मीठा है। वो क्या करता है, अगर एक गूंगे को मीठा फल दे दे, हम मीठा मीठा आम दे दे उसको, और जब वो खाए, उस खा के उस आम को वो कैसे बताएगा, वो नहीं बता पाता। वो उसका आनंद कहाँ लेता है, अंदर ही अंदर अपने हृदय में लेता है। तो रस अंतर्गत ही भाव, यानी अंतर्गत यानी अपने अंदर ही उसको भाता है, वो अंदर ही अंदर अपने हृदय में उस चीज का आनंद लेता है। ऐसी जो निर्गुण ब्रह्म है, यानी जिस परमात्मा के बारे में बात कर रहे हैं कि जिसका ज्ञान, ऐसे व्यक्ति जिनको पर ब्रह्म का या परमात्मा का ज्ञान हो जाता है, वो उस चीज का आनंद अपने ही अंदर रखते हैं, वो उस चीज को बयां करके नहीं बता पाते हैं, उस चीज को दिखा नहीं पाते हैं। परम स्वाद सब ही सुनिरंतर अमित तोष उपजावे। और जिनको परम ब्रह्म का आनंद मिल जाता है उनके लिए जो स्वाद है वो सबसे ही निरंतर है, मतलब हमेशा चलने वाला और सबसे अनोखा है। अमित तोष उपजावे, अमित मतलब अधिक, तोष मतलब संतोष, ठीक है, अमित मतलब ये बहुत अधिक है और तोष यानी कि संतोष प्राप्त करने वाला है। जिसको परम ब्रह्म का ज्ञान मिल जाता है वो उस चीज को दूसरों को नहीं बता पाता है, उस चीज का वो आनंद खुद से ही अपने अंदर अपने हृदय में लेता है। जैसे एक गूंगा जो है मीठे रस का जो आ, मीठा रस जो है उसको कहकर नहीं बता पाता, वैसे ही जिसको परम ब्रह्म का आनंद मिल जाता है वो उसके लिए निरंतर और किसी को नहीं बताने वाला, संतोष प्राप्त करने वाला, अंदर ही अंदर संतोष प्राप्त करने वाला होता है। मन बानी को अगम अगोचर सो जाने सो पावे। और इसकी मन की वाणी, जो उसके मन की बात है, वो अगम, अगम यानी कि कहीं पर भी किसी चीज का जहां पर आप नहीं पहुंच पाते, ऐसी चीज, ठीक है। अगम मतलब न पहुंचने, न पहुंच, जहां पर पहुंच नहीं होती आपकी, ठीक है, जहां आपकी पहुंच नहीं हो, अगोचर यानी इंद्रियों से नहीं देखा जाता, सो जाने सो पावे। और ऐसा जो ज्ञान है, जो ऐसा ज्ञान है वो आप मन से या वाणी से उसे कहकर नहीं बता पाते हो, क्योंकि ये आपकी पहुंच से बहुत बाहर है, ये आपकी इंद्रियों द्वारा नहीं देखा जा सकता। जो जाने सो पावे। और इस ज्ञान को, इस परम ज्ञान को वही जान पाता है जो इसको जान लेता है। यानी आपके अंदर अगर किसी आध्यात्म के बारे में या किसी परम ब्रह्म के बारे में अगर आपको ज्ञान है, आप किसी को मान के नहीं चल रहे हो, बस आपको कोई ज्ञान आ गया है और आप उस ज्ञान के साथ चल रहे हो, लेकिन आपके पास उस चीज का आकार नहीं है कि आप किसको बता रहे हो। कि जैसे हम किसी गुरु को मानते हैं ना, किसी भगवान को मानते हैं, तो हम क्या करते हैं, उस भगवान की मूर्ति को देखते हैं, उसके बारे में बताते हैं कि भाई देखो ये हमारे भगवान जी हैं, ये हमारे गुरु हैं, इन्होंने ऐसा किया था, ये किया था, आप उस चीज को बता पाते हो। लेकिन अगर आप अंदर ही अंदर सिर्फ ये सोचो कि परमात्मा है, पर ब्रह्म है, हम उसी को ही मानते हैं, तो आप दूसरों को उसको कैसे एक्सप्लेन करके बताओगे कि यार ये हम परब्रह्म है, हम इनके बारे में बात कर रहे हैं। वो ज्ञान आपके अंदर है, आप उस चीज को दिखा कर नहीं बता पाते हो। तो सूरदास जी यही कह रहे हैं कि निर्गुण परब्रह्म जो है उनको आप अगर उनका ज्ञान ले लेते हो तो उसका आनंद सिर्फ और सिर्फ स्वयं ही ले पाते हो, दूसरा उसको नहीं जान पाता। रूप रेख गुण जाति जुगति बिनु निरालंब कित धावे। उस जो परब्रह्म है उनकी तो ना ही कोई उनका कोई रूप होता है, ठीक है, ना ही कोई उनकी रेखा यानी उनका कोई चित्र होता है, ना उनके अंदर कोई गुण वाली या कोई विशेषता होती है, ना कोई जाति होती, ना ही उनकी कोई जाति होती। हम ऐसे नहीं बता पाते अच्छा ये भगवान है, ये ये वाले भगवान है, हम ऐसे उनको जस्टिफाई नहीं कर पाते। जुगति, ना ही उनकी कोई युक्ति होती, ना ही कोई ऐसी चीज है, ना ही कोई ऐसा फॉर्मूला है जिसके द्वारा आप उस चीज को प्राप्त कर सकते हो। बिनु निरालंब कित धावे, और ये जो है बिना आधार का, निरालंब यानी कि बिना सहारे का बोल सकते हो, बिना सहारे का है, और इस बिना सहारे के आप किसी भी चीज को नहीं ध्या सकते, मतलब आप इस चीज का ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकते। तो यहाँ पर जितनी भी बात हो रही है, किसके बारे में बात हो रही है? पर ब्रह्म की बात हो रही है, ठीक है, निर्गुण पर ब्रह्म की बात हो रही है, जिसमें आप किसी भी व्यक्ति के बारे में, किसी ब्रह्म के बारे में क्या बता रहे हो कि अगर किसी को परम ब्रह्म यानी परमात्मा का ज्ञान हो जाता है तो उसके लिए ना तो उसकी कोई रेखा होती, ना ही रूप होता है। उस व्यक्ति के अंदर वो सारा ज्ञान खुद में ही होता है, वो उस चीज को दूसरों को कहकर नहीं बता पाता है, उसका आनंद वो खुद ही लेता है। सब विधि अगम बिचारी ताते सुर सगुन पद गावे। तो इसीलिए ताते मतलब होता है इसीलिए जो सूरदास जी है वो क्या कहते हैं, सारी विधि जो है अगम, अगम अभी भी हमने देखा था, सारी विधि जो है क्या है, पहुंच से बाहर है, विचार इन सारे विचारों से बहुत मतलब बहुत दूर है। इसीलिए हमको क्या करना है, सुर सगुन पद गावे, इसीलिए हमें किनके सगुन यानी कि सगुण वाले जो व्यक्ति हैं, कौन है, श्री कृष्ण, उनके गुण गाने चाहिए, क्योंकि जिनको परम ब्रह्म का ज्ञान हो जाता है वो तो अपनी बात को नहीं बता पाते, अपने ज्ञान को हमें दिखा नहीं पाते हैं, लेकिन श्री कृष्ण की भक्ति करो तो वो क्या है, उससे आप हर चीज को जान पाओगे, वो सारी चीजें आपके पहुंच में होंगी। ठीक है, तो इसमें आपको ये चीजें बताई हैं। अब पहली चीज, आप इसका संदर्भ तो सेम लिखोगे, प्रसंग में क्या लिखोगे, प्रसंग में आप लिखोगे प्रस्तुत पद में हमें किन के बारे में बताया है, प्रस्तुत पद में हमें परम ज्ञान के बारे में बताया है, और सूरदास जी जो हैं हमें श्री कृष्ण की भक्ति के लिए क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, अब इसका व्याख्या हमने देख ही लिया कि व्याख्या हमें कैसे करनी है। इसके बाद आता है काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य भी हमने सीख लिया कि आपको किस किस तरह से स्टेप बाय स्टेप अपने काव्य सौंदर्य को लिखना है। नेक्स्ट बात करते हैं <clears throat> तीसरे पद की। तीसरा पद क्या है, कलिकत काना घुटुरवनी आवत, मणिमय कनक नंद के आंगन, बिंब पकरीबे धावत, कबहु निरखी हरि आप छाह को करसो पकरन चाहत। कलकी हसत राजत द्वे दतिया, पुनि पुनि तिहि ही आवगाहत, कनक भूमि पर कर पग छाया, यह उपमा एक राजती। करी करी पद प्रतिपद प्रतिमानी प्रतिमनि बसुदा, कमल बैठकी साजती, बाल दशा सुख निरखी जसोदा, पुनि पुनि नंद बुलावती। अंचरा तरकले ढाकी, सुर के प्रभु को दूध पियावती। अब यहाँ पर किसके बारे में बताया, थोड़ा थोड़ा सा पढ़ा तो आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है कि यहाँ पर कान्हा यानी कि कृष्ण के बारे में बात चल रही है, नंद बाबा के आंगन के बारे में बात चल रही है, ठीक है, बिंब यानी कि उसकी परछाई के बारे में बात चल रही है, फिर निरखी मतलब देख रही हैं किसको, अपने छाह को, फिर उसको पकड़न यानी पकड़ने का हो रहा है, हंस रहा है, श्री कृष्ण जी के हंसने के बारे में बात हो रही है, उसके बाद उसकी पग छाया के बारे में बात हो रही है, भूमि पर उसकी छाया के बारे में बात हो रही है। मतलब मैं वो वो वर्ड्स बता रही हूँ जहां से आपको समझ में आ जाएगा कि किसके बारे में बात चल रही है। करे करे प्रतिपद प्रतिमणि बसुदा कमल बैठकी, अब यहाँ पे कमल पे बैठे हुए के समान कुछ कुछ ऐसा चीज चल रहा है। बाल दशा, बाल दशा सुख निरखी जशोदा, अब वो जशोदा जो है वो इस बालक के सुख को देख रही है। पुनि पुनि नंद बुलावती, बार बार नंद को बुला रही है। अचरा मतलब आंचल को क्या करती है, ढक लेती है। उसके बाद क्या करती है, दूध पियावती मतलब दूध पिलाती है। कुछ कुछ समझ में आ गया ना, कुछ कुछ वर्ड से, कुछ कुछ चीजों से हमको ये समझ में आ गया कि इसमें क्या बताया। तो आप इसमें क्या लिखोगे, प्रसंग में लिख दोगे कि प्रस्तुत प्रसंग या प्रस्तुत पद में किसके बारे में बताया गया है, श्री कृष्ण के बाल रूप के बारे में बताया है। और बस हाँ इतना ही लिख देना, ठीक है, बाल रूप के बारे में बताया, इतना लिख देना। अब बात करते हैं इसकी व्याख्या के बारे में।
कलिकत कान्हा घुटरुवनी आवत। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि कान्हा जी यानी कृष्ण, सूरदास जी कहते हैं कि जो कृष्ण श्री कृष्ण जी हैं उनके बाल रूप का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जब श्री कृष्ण हैं घुटनों के बल पर आते हैं, मणिमय कनक नंद के आंगन। मणिमय मतलब कि मणियों, और कनक मीन्स क्या होता है, सोने को, है ना। मणि मीन्स कन, मणिमन मीन्स मणिमय मीन्स कि मणि, और कनक मीन्स यानी कि सोने से बना हुआ नंद का जो आंगन है, बिंब पकड़ी बेधावत, उसमें जब वो चल रहा है तो उसको क्या दिख रहा है, अपनी परछाई दिख रही है, और उस परछाई के पीछे वो क्या करता है, उसको पकड़ने के लिए भाग रहे हैं श्री कृष्ण। कबहु निरखी हरि आप छाव को, कभी तो वो क्या करते हैं, अपनी छां को यानी अपनी परछाई को देखते हैं, कर सो पकड़न चाहत, और उसको वो क्या करना चाहते हैं, पकड़ना चाहते हैं। कल की हसत राज दे दतिया, और जब वो इस तरह से किलकारी करते हुए जब उसको पकड़ना चाहते हैं और जब हंसते हैं तो उनके क्या दिखते हैं, द्वे, मतलब दो जो है दतिया दांत दिखते हैं। पुनि पुनि तिही अवगाहत, और उन्हीं दांतों की परछाई जो है उसको पकड़ने के लिए वो भागते जाते हैं। कनक भूमि पर कर्ण कर पग छरिया, अब जब वो उस कनक भूमि यानी जो सोने की भूमि बनी हुई है उस पर जब वो अपनी पग रखते हैं, अपने हाथ और पैर रखते हैं, तो उससे उनकी छाया बनती है। यह उपमा एक रजती, तो उस टाइम पर एक क्या बनती है, एक उपमा, एक एक चीज की रचना होती है, वो क्या बनती है, सजती कैसे, करी करी प्रतिपद प्रतिमणि बसुदा। जब वो धीरे धीरे किलकारी करते हुए स्टेप बाय स्टेप जब चलते हैं तो उनके प्रतिपद यानी उनके जो पैर हैं उनकी प्रति जो है, उनकी जो छाप है वो कहाँ पड़ती है, उन मणियों से बने हुए जो फर्श है उस पर बनती है। और ऐसा लगता है कि कमल बैठ की साजती, और ऐसा लगता है कि मानो जो फर्श है उस पर पृथ्वी के जो कमल हैं उनके समान वो मणि जो है वहां पर है, और श्री कृष्ण के पैर जो हैं वो उस पर कैसे लग रहे हैं, जैसे फूलों के जैसे लग रहे हैं। ठीक है, बाल दास सुख निरखी जसोदा, और बालक का जो ऐसा सुख है, जो ऐसी चीजें जो कर रहे हैं उसको देख के जशोदा जो है वो बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है। पुनि पुनि नंद बुलावती, और बार बार नंद को बुलाती है। हम भी देखते हैं ना जब बच्चे छोटे होते हैं कुछ अलग सा करते हैं तो हम बोलते हैं अरे अरे आजा आजा देखो देखो उसको ये कैसे कर रहा है। तो ऐसे ही जब वो ये सारी चीजें देखती है कि कृष्ण जी जो है वो चल रहे हैं और वो इस तरह से मस्ती कर रहे हैं, अपनी छाया को पकड़ रहे हैं, तो बार बार वो नंद को बुलाती हैं। अचरा तरले ढाकी, और अपने आंचल को लेती हैं और उससे ढक लेती हैं श्री कृष्ण को, सुर के प्रभु को दूध पिलाती। और सूरदास जी के जो प्रभु हैं, जो बालक रूप में श्री कृष्ण हैं, उनको फिर वो वो दूध पिलाने लगती है। ठीक है, फिर इसके अकॉर्डिंग आप इसका काव्य सौंदर्य भी वही लिखेंगे। नेक्स्ट, <clears throat> मैं अपनी सब गाय चरे हो, प्रात होत बल के संग जे हो।
तेरे कहे न रहो ग्वाल बाल गायनी के भीतर, बेकहू डर नाही लागत। आजू न सोवू नंद दुहाई, रेनी रहूंगी जागत। और ग्वाल सब गाय चरेहे, मैं घर बैठो रहो। सुर श्याम तुम सोई रहो अब, प्रात जान में दहो। अब यहाँ पर किसके बारे में बताया भाई, थोड़ा थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं कि क्या क्या चीजें हमको समझ में आ रही है। मैं अपनी गाय चराऊं ऐसा कुछ बोल रहे हैं, ठीक है, सबके साथ जाऊंगा संग, है ना, तेरे कहे न रहूं मतलब आपके कहने पे रुकूंगा नहीं, ग्वाल बालों के साथ जाऊंगा तो डर नहीं लगेगा, है ना, नंद के आज न सोऊं नंद दुहाई, नंद की कसम खा के कहता हूँ कि आज नहीं सोऊंगा, और अगर सो गया तो क्या हो जाऊंगा, घर ही बैठा रह जाऊंगा। अब बोलती है तुम सोई रहो, अब बोलती है सुर श्याम तुम सोई रहो अब प्रात जान में दूंगी। अब यहाँ पे क्या बोलती हैं जशोदा जो है वो कहती हैं कि तुम सो जाओ, मैं तुमको भेज दूंगी सुबह को, चले जाना, अभी तो तुम सो जाओ। तो यहाँ पे कुछ कुछ चीजें समझ में आई कि यहाँ पर क्या बताया है, यहाँ पर कृष्ण जी का जो है वो चीज का वर्णन किया गया। अब अगर ये प्रसंग में लिखना है तो प्रसंग में क्या लिखोगे, प्रस्तुत पद में श्री कृष्ण द्वारा गाय चराते समय जो उनके संवाद थे, जो उनकी बातें थी उनकी मैया के साथ, वो बताया गया है कि वो किस तरह से गाय चराने जाते हैं और उनको गाय चराना कितना अच्छा लगता है। ठीक है, आप इस तरह से लिख सकते हो। अब इसकी व्याख्या करते हैं। इसमें आप प्रसंग में आप अपनी लैंग्वेज में बहुत सारे वेरिएशन डाल सकते हो, जितना अच्छा आप इसको एक दो बार पढ़ोगे उतना अच्छा आप उसको लिख पाओगे। ठीक है, अब बात करते हैं व्याख्या की। तो प्रस्तुत पद में अब बात करते हैं व्याख्या की। तो व्याख्या क्या है भाई, यहाँ पर सूरदास जी जो है किसके बारे में बता रहे हैं, श्री कृष्ण द्वारा जब गाय चराने जाते हैं उस समय का वर्णन करते हुए कहते हैं कि मैं अपनी सब गाय चराऊं। अब यहाँ पर वो यशोदा जी से कहते हैं कि मैं क्या करूंगा, मैं अपनी सारी जो गाय है उनको चराने जाऊंगा। प्रात हो तो बल के संग जो, और जैसे ही सुबह हो जाएगी बल यानी कि बलराम के साथ मैं जाऊंगा। तेरे कहे न रहूं, अगर तुम चाहोगे भी तो मैया मैं आपके कहने पे नहीं रुकूंगा, मैं तो कहाँ जाऊंगा, भैया के साथ, बलराम जी के साथ गाय चराने जाऊंगा। ग्वाल बाल गायनी के भीतर, ग्वालों के बीच, बाल ग्वाल बाल के बीच और गायों के बीच जो है बकेहू डर ना ही लागत, मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगता। बकेहू मतलब मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, मैं हर समय उनके चारों तरफ घिरा रहता हूँ और तब मुझे कोई डर नहीं लगता है। आज न सोऊं नंद दुहाई, आज मैं नंद जी की कसम खा के कहता हूँ कि आज तो मैं नहीं सोऊंगा। रेनी रहूंगी जागत, पूरी रात, रैनी मतलब पूरी रात जो है मैं जागता ही रहूंगा, मैं जागरण करूंगा, मैं सोऊंगा नहीं। और ग्वाल सब गाय चरे, अगर मैं सो गया और मुझे नींद आ गई तो सारे ग्वाल जो हैं वो गाय चराने चले जाएंगे, मैं घर बैठो रहूंगा रहूं और मैं क्या हो जाऊंगा, फिर मैं घर पे अकेला ही बैठा रह जाऊंगा, तो इसलिए मैं आज नहीं सोऊंगा, मुझे नंद बाबा की कसम है। सुर श्याम तुम सोई रहो अब। अब यहाँ पे सूरदास कहते हैं कि जब ये बातें सुनी तो यशोदा जी उन्हें कहती है कि कोई बात नहीं, तुम सो जाओ, प्रातः जान में दूं, मैं प्रातः तुम्हें उठा के तुम्हें जाने दूंगी, अभी तुम आराम से सो जाओ। तो ये सारी चीजें इसमें वर्णित है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। मैया हो न चरहु गाई, सिगरे ग्वाल गिरावत मोसो, मेरे पाई पिराई, जो न पतियाही पूछी, चलदाऊ ही अपनी सोहू दिवाई, यह सुनी माई जसोदा ग्वालिनी, गारी देत रिसाई। मैं पठवती अपने लरिका को आवे मन बहराई <clears throat> बहराई, सुर श्याम मेरो अति बालक, मारत ताही रिगाई। अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा वर्ड्स फिर से देख लेते हैं कि भाई मैया जो है मैं न चरहूँ गाय, मैं गाय नहीं चराने जाऊंगा, सारे सारे ग्वाल जो है मुझे घेर लेते हैं, मुझे पाई पिराई यानी कि मुझे सताते हैं, पित्याही यानी कि इसका मतलब होता है विश्वास, ठीक है। अगर जो ना पत्याही पूछी चल दाऊ ही, मतलब दाऊ यानी कि बलराम भैया से पूछ लो, अपनी सोह दिलवाई, सोह मतलब कसम दिलवा के। मैया यशोदा जैसे ही सुनती है तो उनको क्या हो जाता है, गुस्सा आ जाता है, रसाई। और फिर वो कहती है कि पठवती, मैं अपने भाई बच्चे को क्या किसके लिए भेज रही हूँ, इंजॉय करने के लिए भेज रही हूँ, और तुम क्या कर रहे हो, उसको काम करवा रहे हो, ठीक है। अब इसको फिर से करते हैं। क्या लिखोगे, प्रसंग में लिख दोगे कि प्रस्तुत पद में श्री कृष्ण द्वारा बताया जा रहा है कि वो जब गाय चराने जाते हैं और उस समय उनके साथ जो ग्वाल बाल उनको परेशान करते हैं उसका वर्णन वे अपनी माता के सम्मुख कर रहे हैं। तो इस तरह से आप लिख देंगे। अब आगे बढ़ते हैं, इसकी व्याख्या करते हैं। मैया हो न चरहु गाय, मैया अब मैं ना गाय नहीं चराने जाऊंगा। पहले उन्होंने हट किया था गाय चराने जाने के लिए, अब वो घर आकर क्या बोलते हैं कि मैं तो गाय चराने नहीं जाऊंगा। सिगरे ग्वाल गिरावत घिरावत मोसो, सारे के सारे जो ग्वाल है वो मुझे क्या कर लेते हैं, मुझे कहते हैं, मुझे घेर लेते हैं और मेरे पाई पिराई, और मुझे कहते हैं कि जाओ जाके तुम क्या करो, सारी गाय जो है उनकी रक्षा करो, उनका ध्यान रखो। और मुझे क्या करते हैं, और मैं क्या करता हूँ, यहाँ वहाँ से दौड़ दौड़ कर परेशान होता रहता हूँ, जिसकी वजह से मुझे क्या हो जाता है, पिराई मतलब मुझे बहुत पीड़ा होती है। मैं सारी गायों का ध्यान मुझे रखने को कहा जाता है और उसके चक्कर में मुझे क्या होता है, मुझे पीड़ा होती है। जो न पित्याही पित्याही पूछी जल दाऊ, वो कहते हैं कि भाई अगर तुम्हें विश्वास नहीं है ना मैया तो आप दाऊ से पूछ लो, मेरे को मेरे पे अगर विश्वास नहीं है तो दाऊ से पूछ लो, अपनी सोह दिलवाई, अपनी कसम खिला के दाऊ यानी बलराम से पूछ लो कि मेरे को यहाँ पे जो ग्वाल बाल है कितना परेशान करते हैं। यह सुनी माई जसोदा ग्वालिनी, ये सुन करके जशोदा मैया जो है उन्होंने ग्वालों को क्या कहा, गारी दी और गुस्सा किया, क्रोध किया कि तुम जो है मेरे बेटे को कितना परेशान करते हो। मैं पठवती अपने लड़िका को, मैं अपने बेटे को जो है वहां पर भेजती थी, किसके लिए, आवे मन बहराई, अपना मन बहलाने के लिए भेजती थी। मैं अपने बेटे को जो आप तुम्हारे साथ जो गाय चराने के लिए उसका मन बहलाने के लिए भेजती थी क्योंकि उसको अच्छा लगता था। सुर श्याम मेरो अति बालक मारत ताहिर गाय, और तुम जो हो क्या कर रहे हो, मेरे श्याम को, मेरे कृष्ण को, मेरे बेटे को वहां पर क्या कर रहे हो, उसको परेशान कर रहे हो, मेरे बेटे को परेशान कर रहे हो और मारत ताही रिगाई, और उसको यहाँ से वहां क्या कर रहे हो, दौड़ा रहे हो, परेशान कर रहे हो। तो इस तरह से यहाँ पर श्री कृष्ण को, कृष्ण की जो माता है जशोदा, वो सारे ग्वालों को डांटती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट काव्य सौंदर्य भी आप इसके अकॉर्डिंग लिख सकते हो कि इसमें किस किस तरह से हमें चीजों को करना है। अब मान लो कोई शब्द बार बार रिपीट हो रहा है तो वहां पर आप क्या लिखोगे, पुनरुक्ति अलंकार लिख दोगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अनुप्रास क्या होता है, अनुप्रास में एक वर्ण की आवृत्ति होती है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना, कहीं अनुप्रास कहीं आप पुनरुक्ति, दोनों में कंफ्यूज मत हो जाना। अनुप्रास में एक वर्ण की आवृत्ति होती है, मतलब आगे का जो शब्द अक्षर है उसकी आवृत्ति होती है, और पुनरुक्ति में पूरे पूरे शब्द की मतलब क्या होती है, बार बार रिपीट होती है, ठीक है। सखी री मुरली लीजे चोरी, जिन गोपाल किनी अपने बस, प्रीति सबन की तोरी। छिन एक घर भीतर निसी बासर, धरत न कबहु छोरी, कबहु कर कबहु अधरनी करती, कबहु खोसत जोरी। ना जानो कुछ मोल मोहिन मो, मेली मोहिनी, राखे अंग अंग भोरी, सूरदास प्रभु को मन सजनी, बंधियो राग की डोरी। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो गोपियां हैं वो श्री कृष्ण से क्या करती हैं, कृष्ण से उनकी जो बांसुरी है उसके साथ वो ईर्ष्या करती हैं, उसके लिए वो क्या दिखाती है, अपना गुस्सा दिखाती हैं, ठीक है, अपना रोष दिखाती हैं। किसके बारे में, क्योंकि यहाँ पर श्री कृष्ण को अपनी बंसी से बहुत ज़्यादा प्रेम है और उस बंसी के प्रेम की वजह से वो बाकी के लोगों के साथ उतना टाइम नहीं दे पाते हैं, इस वजह से वो उसके लिए क्या दिखा रही है, अपना गुस्सा दिखा रही हैं। सखीरी मुरली लीजे चोरी। अब यहाँ पर जितनी भी गोपियां हैं वो आपस में बात करते हुए कहती हैं कि अभी हमको क्या करना चाहिए, जो कृष्ण की जो मुरली है ना, इसको हमको चोरी कर लेना चाहिए। जिन गोपाल किन्हीं अपने बस, जिसने क्या कर दिया, इस जो बंसी है इसने गोपाल यानी श्री कृष्ण को अपने बस में कर लिया है। प्रीति सबिन की तोरी, और इस बंसी की वजह से उसने सभी के साथ क्या कर लिया है, अपनी दोस्ती जो है वो तोड़ दी है, क्योंकि हमेशा वो इस बांसुरी के साथ ही मग्न रहता है, हमेशा इसी बांसुरी के साथ ही रहता है। छिन एक घर भीतर निसी बासर धरत न कबहु छोरी, चाहे वो घर के भीतर हो बाहर हो, कभी भी उस बांसुरी को नहीं छोड़ता है, हमेशा ये बांसुरी जो है उसके साथ हमेशा लप चिपकी रहती है, हमेशा उसी के साथ रहती है। कबहु कर, कभी तो कहाँ होती है, कम, हाथ में होती है। कबहु अधरनी, कभी उसके उसके साथ बंधी हुई होती है। कटही कबहु खोसत जोरी, और कभी कभी क्या होता है, कभी कभी वो उसको अपने कमर में डाल देता है। तो इस तम, इस तरह हमेशा वो बंसी जो उसके आसपास ही रहती है। ना जानो कुछ मोली मेली मोही, राखे अंग अंग भीतर, पता नहीं इसका क्या मोल है जो हमेशा जब देखो जब अपने अंग, अपने आसपास अपने अंग के साथ इसको लगाए ही रहता है।
सूरदास प्रभु को मन सजनी बंदियो राग की डोरी। और ये जो है बंसी, उसने हमारे प्रभु जो है उनको ऐसे बांध दिया है जैसे मान लो वो उनके प्रेम के धागे में बंधे हुए हैं। राग मीन्स होता है प्रेम, और उस प्रेम के साथ हमारे जो कृष्ण है इस बंसी के साथ ऐसे बंधे हुए जैसे मान लो इनको किसी प्रेम की डोरी ने इनको बांध रखा है। तो इस तरह से इस वाले पद में जो सखी है, जो गोपियां हैं, वो बांसुरी के साथ जो कृष्ण का जो संबंध है उसके बारे में बता रही हैं कि किस तरह से वो बांसुरी के प्रेम में बंध कर बाकी सभी से उन्होंने अपनी प्रीति तोड़ दी है। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग ये हो गया। नाउ नेक्स्ट हम लास्ट एक और करेंगे, उसके बाद हम बाकी के जितने बचे हुए हैं वो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अब इससे पहले, अब यहाँ से थोड़ा सा चीज़ें चेंज हो गई हैं। क्यों? क्योंकि इससे पहले जो कृष्ण जी थे वो ब्रजवासियों के साथ रहते थे, हमेशा उनके बारे में बात चल रही होती थी, कभी उनके सौंदर्य के बारे में बात चल रही थी, फिर उनके जब वो छोटे, जब उनके बाल, जब वो छोटे थे तब उनकी बात हुई, फिर जब वो थोड़े से बड़े हुए तो वो अपने फ्रेंड्स के साथ कैसे खेलते थे, ग्वाल बालों के साथ गाय चराने जाते थे, वो सारी बातें हुई। फिर सखियों के साथ जो उनका था वो उनके उनके बारे में बताया गया। अब क्या हुआ है, अब श्री कृष्ण जो हैं वो ब्रजवासियों से दूर चले गए हैं और उद्धव जी जिनके जो उनके संदेश यहाँ से वहाँ लेकर जाते थे, अब वो उनके द्वारा उस कुछ संदेश प्राप्त करते हैं और उस टाइम पर उनको क्या-क्या चीज़ें फील होती हैं उसके बारे में बताया। यानी अब वो यशोदा जी से दूर चले गए हैं और अब जब दूर चले गए हैं तो उनको कुछ-कुछ यादें आ रही हैं, उसके बारे में यहाँ पे बताया है। उधो मोही ब्रज बिसरत नाही, वृंदावन गोकुल बन उपवन, सघन कुंज की छाही। प्रात समय माता जसुमति, अरु नंद देखी सुख पावत, माखन रोटी ददो सजयो, अति हित साथ खवावत। गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, सब दिन हसत सिरावत, सूरदास धनी धनी ब्रजवासी, जिनसो हित जदु तात। अब यहाँ पे किसके बारे में बताया, यहाँ पर वही अब श्री कृष्ण जी जो हैं वो कहाँ से चले गए हैं, ब्रजवासियों के बारे में याद कर रहे हैं और गोकुल वृंदावन की चीज़ों के बारे में याद करते हुए मथुरा में बैठकर जब उद्धव वहाँ पर आते हैं तो उनसे, उद्धव से ये अपने मन की बात कहते हैं। क्या बात कहते हैं, उद्धव अब मुझे क्या है, ब्रज की बहुत याद आती है, मुझसे ब्रज जो है वो भूला नहीं जा रहा है। वृंदावन गोकुल वन उपवन, वृंदावन के जो गोकुल के जो वन है, उपवन है, उनकी मुझे बहुत याद आती है। सघन कुंज की छाई, जो बड़े-बड़े जो वहाँ पे वृक्ष लगे हुए थे उनकी जो छां है वो मुझे यहाँ पर बहुत याद आती है। प्रात समय माता जसुमति अरु नंद देख ही सुख पावत। और जो सुबह के समय जो मैं माता यशोदा और नंद को जब मैं देखता था, उस समय जो मेरे मुझे सुख की जो प्राप्ति होती थी, मैं उन सभी को आज याद कर रहा हूँ।
माखन रोटी दधो सजयो, माखन यानी कि रोटी पर मक्खन रोटी और दधो यानी कि दही को सजाकर जब वो मुझे अति हित साथ खाओ खवावत, और मुझे बहुत ही प्रेम के साथ वो ये सारी चीज़ें खिलाते थे, तो वो सारी चीज़ें मुझे बहुत याद आ रही हैं। गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, और मैं गोपियों के साथ, वहाँ के ग्वाल बालों के साथ जो उनके साथ हर समय खेलता था, मुझे उन सबकी बहुत याद आ रही है। सब दिन हसरत सिरावत, और सारे दिन मेरे कैसे निकलते थे, हंसते हुए खुश होते हुए मेरे सारे दिन निकलते थे, और यहाँ पर मैं उन सभी चीज़ों को बहुत याद कर रहा हूँ। सूरदास धनी धनी ब्रजवासी जिनसो हित जदु तात। अब सूरदास जी क्या कहते हैं, सूरदास जी जो हैं ब्रजवासी को बहुत बहुत धनी कहते हैं और धन्यवाद करते हुए कहते हैं कि उनका बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने जो कृष्ण जी को इतना प्रेम दिया और कृष्ण जी उनको याद कर रहे हैं, तो ये दोनों चीज़ें ही बहुत बहुत धन्य है ब्रजवासी, जो उनको कृष्ण जी का ऐसा प्रेम मिल रहा है और प्रे-, अ, उनका प्रेम कृष्ण जी को मिल रहा है। तो इस तरह से उन्होंने ब्रजवासियों को बहुत धनी कहा है कि तुम बहुत धनवान हो, जो श्री कृष्ण तुम्हें याद कर रहे हैं और तुम्हें याद करके यहाँ के जो ब्रजवासी हैं उनके बारे में वो सारी बातें कह रहे हैं। तो ये था हमारा आज का यहाँ का सूरदास का पद। इसके आगे भी और भी हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहली चीज़ आपको ये पद पढ़ने हैं, खुद से पढ़ो, अभी जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया। इसके बाद आप फिर से खुद की बुक उठाना, उस बुक को लेके आप खुद से अपने आप को ये एक्सप्लेन करना कि ये जो पद है मुझे इसकी व्याख्या किस तरह से करनी है, मतलब बोल बोल के आपको ये चीज़ें करनी है। जो वर्ड नहीं समझ में आए उसका आप फिर से वीडियो में ट्रांसलेशन देख लेना कि इस वर्ड का क्या मीनिंग होता है, इसको किस तरह से एक्सप्लेन करना है। इससे क्या हो जाएगा, आपको ये एक स्टोरी की तरह समझ में आ जाएगा। इससे जब कभी भी अगर आप उसके, आपको जब मिलता है इससे रिलेटेड आपको कुछ प्रसंग के साथ लिखने को मिलेगा तो आप इजीली अच्छे से उसको कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि इससे रिलेटेड आपको गद्यांश जैसे, अ, प-, पठित गद्यांश मिलता है, ऐसे ही पठित पद्यांश भी मिलता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, bye bye and take care.